हाई फ्रेंड्स आप यूटूब के टूजर नहीं देट्रिक चनल पर और महां बूर्ण का दोस्तों बिना को निंग के आप सब्लाने के नेक्स वीडियो में आपको मैं ओपन अधर इस्कीन और ओपन अधर इस्कीन वीथ स्टाट वैलू वाले बलोग के बारे में बताने जा तो मैं आपको बता दो कि जहां पर यूजर करना पड़े यानि कि हम लोग आज तीन तरह के बारे में जानेंगे तो यहां पर अगर आप सकते हैं हालाकि इसमें कनेक जोगत नहीं क्योंकि टाइड़ा एडवांस हो गया उसमें आप बहुत सारे वैलू को स्टोर कर सकते हैं लेकिन यहां पर हम लोगों अगर एक वैलू को के साथ अधर इसकीन को उपन कराना है तो आप सिंपली इस बालो का भी उस कर सकते हैं तो चली चलते सबसे पहले मैं एक स्कीन को एड़ कर लेता हूं और उपर में एक टेक्स्ट बॉक्स ले लेता हूं और एक बटन ले लेता हूं और चली चलते हैं बलॉक्स में तो जैसे ही बटन क्लिक होगा यह ओपन स्कीन करेंगा तो यहां पर ओपन स्कीन करने के लिए आपको दो तरह की block मिल जाती है तो चलि दोनों के बारे में करके समझते पहले जान लेते हैं जो नर्मली इसकिन को आप आप लिख दे स्कीन टू और यहां ध्यान देने वाली वाले वात यह है कि आप जो भी इसकी नाम लीख है जैसा है वह ऐसा ही लीख है अगर पहला capital है तो capital ही leak है तो अब मैं button 1 ok करूँ तब देख सकते हैं इसने skin 2 को open कर दिया है तो चले back skin 1 पर ही आयाते है और इसको मैं delete करेता हूँ और दुसरे block यानि की open skin with start value वाले को देख लेते हैं तो यहाँ किस skin को open करेगा तो यहाँ किस value के साथ open करेगा तो example के लिए मैं यहाँ पर text box 1 में जो भी text रहेगा उसको यह open कर देगा और चले चलते skin 2 में design और यहाँ पर मैं एक level ले लेता हूँ और चली चलते blocks में तो जैसे skin 2 initialize होगा तो यहाँ क्या करेगा कि level 1 text में और control म वाइलू का लोग यूज कर लेते हैं यानि कि आपने पिछले स्किन में जो भी वाइलू को सिट किये थे आप यहां पे उस में को कर सकते हैं चेंदी आप तो आप देख सकते हैं इसने लेवल 1 में एटुजे धिनी ट्रीक लिख दिया है लेकिन उन्होंने ये भी जाना चाहरे थे कि इससे पहले या हम दा वेस्ट चाइनल लिख है इसी टाइप का कुछ जाना चाहरे थे तो मैं आपको कुछ जोएंड के बहुत सारे एक्जामपल आ चुकां तो आप जो भी इसके सांट करना चाहते हों आप कर सकते हैं और मैं लिखता हूं वेस्ट यूटूब चाइनल आप चलते हैं स्कीन वान में एटुजे नहीं ट्रीक लिखने को वाइस बटन ओन जैसे ही ओके किया आप देख सकते हैं पेस्पेस नहीं दिया तो मै मैं यहाँ पर देता हूं एक स्पेस तो आप इसी तरह से किसी वाइलू को एक स्कीन से दूसरे स्कीन यानि किस वाले ब्लॉग से गेट कर सकते हैं आप कुछी की जामपल्स मैं आपको बतायता हूं जैसे मालने जाए अगर कोई बटन वन किलिक करें तो याई यूटूब खोले बटन टू किलिक करें तो याँ फेस्बूक ओपन करें तो चलिए मैं यहाँ पर यूटूब फेस्टूब दो बटन बना लिया हूं चलिए चलते हैं बलॉक्स में तो जब कोई बटन वन ओके करें तो यह स्कीन टू तो ओपन करें ही और वैलू को यहाँ यूटूब सब्सक्राइब कर लिया है और यहां फेस्बूक को उपन कर लेगा तो यह पर मैं दो तरह कि आपको समझा चुका हूं मुझे उम्मीद है कि आप समझ चुके होंगे और रही बात है टेक्स्ट को सेर करने की जो यह पूछ रहे कमेंट में की टेक्स्ट को गैसे शेयर करें तो सब्सक्राइब कर लिए अगर आपने सब्सक्राइब कर ले तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में एच क्लिक नहीं बाइब बाइब